देखिए Bharat@9 Kavendra Chauhan के साथ।
तो ठहरिए क्योंकि आगे रास्ता बंद है, गेट नंबर टू है ये, और जहां मैं मौजूद हूं ये ghazipur border है और यहां पर sanyukta kisan morcha का ये बैनर लगा हुआ है कि यहां पर किसान आंदोलन चल रहा है। दर्शकों, ये बैनर और ये जो मेरे पीछे आप टेंट देख रहे होंगे, जो झोपड़ियां देख रहे होंगे, अब ये आने वाले दिनों में नहीं देखी जा सकती, क्योंकि सरकार और किसानों के बीच जो लंबी बातचीत थी वो दरअसल अब सफल रही है। ऐसे में पूरा भारत पूछ रहा था कि कब ये किसान आंदोलन जो है ये खत्म होगा, कब किसान वापस घरों की ओर लौट सकेंगे, वापस जा सकेंगे। और जैसे कि कहावत है कि अंत भला तो सब भला, तो दर्शकों ये जो अंत हुआ है ये भले के लिए हुआ है और अब किसान वापस जाने की तैयारी में है। ग्यारह दिसंबर वो दिन तय हुआ है जिस दिन इस आंदोलन को ऑफिशियली रूप से खत्म करने की बात कही गई है, खत्म करने का इसको ऐलान किया गया है। दर्शकों आपको बता दूं कि तेरह दिसंबर को सभी किसान स्वर्ण मंदिर जाएंगे, वहां पर मत्था टेकेंगे। दर्शकों ये किसान आंदोलन जब शुरू हुआ था तो दिल्ली के तीन दरवाजों की बात करूं, SinghuBorder, टीकरी बॉर्डर और ghazipur border, यहां हमने वाटर कैनन देखे, यहां हमने किसानों और पुलिस के बीच लंबी झड़पें देखी, यहां हमने देखा कि एक झड़प हुई, एक लड़ाई हुई जो सीधे तौर पर सरकार बनाम किसान थी। लेकिन खुशी की बात यह है कि जब यह आंदोलन खत्म हो रहा है तब गाजे बाजे के साथ यहां से जाने की तैयारी है। तो जो क्लाइमैक्स है, जो द एंड है किसान आंदोलन का, वो एक खूबसूरती के साथ हो रहा है। किसान खुश हैं, उनका कहना है कि सरकार ने उनकी सभी मांगों को मान लिया है और जो उनकी सबसे प्राथमिक मांग थी वो थी काले कानून, यानी जिसको वो कृषि कानून को काले कानून बताते थे, उनको वापस लेने की मांग। और पूरा देश जानता है कि भारत सरकार ने अब तीनों कृषि कानूनों को वापस ले लिया है। तो ऐसे में एमएसपी की जो बातचीत थी उस पर कहा जा रहा है कि कमेटी बना दी गई है और उस पर बातचीत होती रहेगी और आने वाली पंद्रह जनवरी को कमेटी एसेस करेगी और साथ ही किसान भी बैठेंगे, जहां असेसमेंट होगा कि सरकार ने जो बातें कही वो ठीक तरह से उस पर काम कर रही है या नहीं। तो दर्शकों ये ghazipur border है जिसको किसान क्रांति द्वार भी कहा गया। एक साल तीन सौ अठहत्तर दिन यह आंदोलन चला, एक साल से ज्यादा का आंदोलन अब इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाएगा और बच्चे और जो शिक्षक होंगे वो आगे चलकर छात्रों को पढ़ाएंगे कि किस तरह से ये किसान आंदोलन यहां पर चलता रहा। मेरे पीछे आप तस्वीरें देख सकते हैं, ये टेंट, ये झोपड़ियां, ये किसानों के द्वारा छोटे-छोटे बनाए गए घर के थे, यहां पर मौजूद हैं। यहां पर ट्रैक्टर्स नजर आते हैं, यहां पर बड़े-बड़े बैनर्स नजर आते हैं, जहां पर किसान नेताओं की तस्वीर भी दिखती है। ये ऊपर हाईवे था जो काफी लंबे समय का जो दूसरा छोर है वो बंद रहा, लेकिन अब जब सरकार के द्वारा किसानों की सभी मांगों पर बात ठहर चुकी है, जो एक डेडलॉक की स्थिति थी अब वो बंद हो चुकी है। अब ऐसे में किसान खुश हैं कि वापस जाने का समय है, घर लौटने का समय है। उनका कहना है कि सरकार के सामने उन लोगों ने जो भी मांगे रखी थी सरकार ने उनको एक तरह से पूरी तरह से लगभग मान लिया है। तो क्या 378 दिन तक ये जो आंदोलन रहा, जो बताया जाता है कि आजादी के बाद एक इतना बड़ा आंदोलन पहली दफा देखा गया और सरकार को कहीं ना कहीं उनके सामने घुटने टेकने पड़े, सरकार कहीं ना कहीं इस आंदोलन के सामने झुकी और सरकार ने तीनों कृषि कानूनों को तो वापस लिया ही लिया, इसके साथ ही किसानों पर जितने भी मुकदमे दर्ज हुए थे उनको भी वापस लेने की बात कही गई है। और इसके साथ ही साथ एमएसपी पर जो किसानों की मांग थी कि एमएसपी पर एक किसान गारंटी कानून बनाया जाए, उसको लेकर भी कमेटी का गठन कर दिया गया है, उसको लेकर भी अब बातचीत शुरू हो गई है। 15 जनवरी को असेसमेंट होगा, क्या कुछ निकल कर आएगा वो सामने, वो बेहद जरूरी होगा देखना। लेकिन उससे पहले किसान आंदोलन ने किसानों को उनकी मांगे तो मनवा ही ली उन्होंने सरकार से, लेकिन किसानों को क्या मिला? तो दरअसल किसानों को यह मिला कि इस आंदोलन के जरिए जब तीन कृषि कानून पार्लियामेंट में गूंजे और पार्लियामेंट में किसी तरीके से इनको पास करवा दिया गया, तो देश के किसानों को यह मिला कि वो एक साथ आ गए। देश के सभी किसान संयुक्त रूप से एक साथ आ गए, एक मंच पर आ गए और किसानों को किसान होने का एक अनुभव मिला। किसानों को पहली दफा पता लगा कि उनकी जो पहचान है, जो उनके किसान जो पहचान है, वो उनके सामने आ गई। तो किसान आंदोलन ने किसानों को यह दिया और इसके साथ ही साथ सरकार को भी इस आंदोलन के सामने घुटने टेकने पड़े। यूं तो देश में रोजाना किसी ना किसी तरह से आंदोलन नजर आते रहते हैं, लेकिन पुलिसिया कार्रवाई के तहत वो आंदोलन कुचले भी जाते हैं, वो आंदोलन दबाए भी जाते हैं। लेकिन ये लड़ाई बहुत भीषण लड़ी गई किसानों और सरकार के बीच। ये जो लड़ाई थी, इसमें अब इस वक्त जब मैं मौजूद हूं ghazipur border पर, तब यह इलाका आने वाले एक दो तीन दिनों के अंदर आपको खाली होता हुआ नजर आएगा और जो सुगम जो यातायात की जो व्यवस्थाएं हैं वो एक बार फिर सुचारू रूप से चलती नजर आएंगी, क्योंकि किसानों की जो मांग है उसको सरकार ने मान लिया है, ऐसा किसानों का कहना है। तीनों कृषि कानून वापस ले लिए गए हैं और किसानों को पहली दफा यह एहसास हुआ है कि किसान कौन है। किसानों की पहचान को इस आंदोलन के जरिए एक नई पहचान, एक नई इबारत के तौर पर देखा जा सकता है। आंदोलन के भीतर चलते हैं, कुछ लोग मौजूद होंगे, उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि उनका अब जब वापसी है तो वापसी को लेकर क्या कुछ कहना है, क्योंकि जब वो यहां आए थे तब भी हमने उनसे बात की थी, उनके अंदर जो जोश था उसको परखा था। आज जब वो वापस जा रहे हैं और कह रहे हैं कि एक बड़ी जीत हुई है, तो इस जीत के साथ ये जानने की कोशिश करेंगे कि आज उनकी खुशी की जो सीमा है वो दरअसल क्या है। तो दर्शकों, जब हम अंदर आते हैं, ये सामने हमारे दिल्ली है, पीछे उत्तर प्रदेश लग जाता है, गाजियाबाद इलाका लग जाता है। ये जहां हम खड़े हैं यहाँ आपको गाड़ियां दिख रही होंगी पार्किंग के तौर पर, पीछे झोपड़ियां दिख रही होंगी। ये कोई बस्ती या कस्बा नहीं, दरअसल ये नेशनल हाईवे है जो बीते 378 दिनों से बंद था। लेकिन अब जब ऐलान कर दिया गया है sanyukta kisan morcha की तरफ से कि 11 दिसंबर से ऑफिशियल रूप से आंदोलन खत्म हो रहा है, ऐसे में बैग लेकर जाते हुए किसान दिख रहे हैं, घर की ओर जा रहे हैं, कितने खुश हैं?
नहीं, घर की रोक खुश की दिशा में नहीं जा रहे। हमारे घर, घर पे हमारे भाई की पोती की शादी है ग्यारह तारीख की, मैं इसलिए जा रहा हूँ। बाकी आठ लोगों को छोड़ के जा रहा हूँ जिला मैनपुरी से। मैं जिला अध्यक्ष हूँ रूपेंद्र सिंह साहब।
जिलाध्यक्ष हैं, लेकिन किसान आंदोलन जो खत्म करने का ऐलान कर दिया गया है, ऐसे में घर की ओर वापसी है,
नहीं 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 जी, वापसी तो जब तक हमारे ठीक है।
अभी तो परसों तक पूरा सिस्टम यही रहेगा।
हाँ
परसों तक का इंतजार करेंगे,
हाँ, ग्यारह ग्यारह तक का। और अब तो जी लग रहा है, अब जाने को मन भी ना कर रहा। सही बात तो है यहाँ।
वाले ना जाओ और सिंधु बॉर्डर टीकरी बॉर्डर वाले टिकैत जी का आदेश है, जब तक पूरे देश में जो तसल्ली ना हो जा अगर आंदोलन वाले अपना घर हाँ, सबसे।
मतलब सबसे आखिर में आप जाएंगे। ठीक है, चलिए, तो सबसे आखिर में जाएंगे। ताऊ, अब तो ऐलान हो गया है कि किसान आंदोलन जो है उसको खत्म करने की बात की जा रही है, स्थगित कर दिया गया है, वापसी है, कितने खुश हैं आप?
तो देखो जो
ताऊ अब वापस होंगे, घर को जाएंगे, तीन पीढ़ियां यहाँ देखी हमने।
हाँ देखो बात यह है, टिकैत जब तक यहाँ रहे हैं तौले हम यहाँ डटे हैं।
अच्छा, जब तक टिकैत साहब यहाँ हैं तब तक आप यहाँ हैं।
हाँ यहाँ हैं। और अच्छी खुशी तो नहीं है, एक साल हुई बैठे खुशी।
नहीं तो अच्छी बात है, घर जाएंगे अब।
हाँ अच्छी बात तो है, लेकिन खुशी नहीं।
खुशी किस बात की नहीं है? किसान जो मांग रख रहे थे उन मांगों को तो सरकार ने मांग लिया।
अरे मांग मान ली तो साल भर बैठा लो तो मांग ले, दे दी मांग तो का पूरी हुई है।
अच्छा, साल भर बैठे और इसके बाद जो मांगों को माना गया तो इसका कहीं ना कहीं रोष है किसानों के अंदर कि साल भर तक बैठना पड़ा। मांगों को मान लिया गया, इसको लेकर खुशी है, लेकिन साल भर तक जो सरकार ने बिठाकर रखा उसको लेकर कहीं ना कहीं नाखुशी नजर आती है। ऐसे में अब किसान आंदोलन के जब दरवाजे के अंदर घुसते हैं तो ये तस्वीर है, यहाँ बीते तीन सौ अठहत्तर दिन तक यहाँ हम देखते रहे। अब ये जो नज़ारे, ये जो तस्वीरें शुरुआत हुई थी पिछली साल से, आज से तीन सौ अठहत्तर दिन पहले यहाँ पर ghazipur border में कुछ किसान आए और बताया गया कि आंदोलन के रूप में इसको शुरू किया जाएगा। ये सब तस्वीरें, लेकिन अब जब sanyukta kisan morcha की तरफ से कह दिया गया है कि आंदोलन को वापस लिया जा रहा है तो ऐसे में वापसी भी तय है। खटिया पे खूब आराम हो रहा है,
मजा आ रहा है, बिल्कुल बिल्कुल मजा आ रहा है जी।
मजा आ रहा है, लेकिन घर भी वापसी है। अब कब से है?
घर की बारिश चौधरी साहब जी को ऑर्डर करेंगे उसी हिसाब से चलेंगे।
नहीं, ऑर्डर तो हो जाएगा, लेकिन उससे पहले क्या होता है, तैयारी करनी पड़ती है, कपड़े रखने पड़ते हैं, तय करने पड़ते हैं।
बढ़िया कोई नहीं रख रहा अभी तो हम बच्चे आराम से आराम कर रहे, बढ़िया मजा आ रहा और हमें कोई दिक्कत मांग मांग ली हमने, मान ली, हम भी तो मान ले।
मांगे तो मान ली गई, अब खत्म।
हम, हम भी चले जाएंगे, की बात है जी, मांग मांग ली चौधरी साहब की जो बात
अभी मन से नहीं कर रहा, अभी तो एक महीना का सामान सुखाने में लगेगा, बहुत रंगा पड़ा है यहाँ।
सामान भी तो घना पड़ा सामान में कोई दिक्कत नहीं, हम तो ठाक चल देंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं। वो
तो बता तो दिया गया, ऐलान तो कर दिया गया, sanyukta kisan morcha ने कहा है कि ठीक है,
पर सामान कहाँ छोड़ देंगे यू, सामान पड़ा हमारा।
सामान कहाँ ले जाएंगे?
सामान घर ले जाएंगे जो हमारा है।
चलिए ठीक है, तो सामान जो है वो घर ले जाएंगे और कह रहे हैं कि जी नहीं लग रहा वापस जाने का,
अरे मन नहीं लग रहा जाने, यहीं लौटने मन कर रहा हमारा तो।
यहीं रहने का मन कर रहा है, जी नहीं कर रहा। ठीक है, ठीक है, हाँ
ऐसे जी तो जाएंगे ना, जाते हुए सामान भी उठाना, धीरे धीरे जाएंगे।
हाँ,
और सिद्धि जो सिद्धू बॉर्डर पे है कुंडली, ठीक, जब वे जा लेंगे तब हम उनसे एक दिन बाद में चलेंगे।
मतलब सबसे आखिरी में जाएंगे, सबसे पहले SinghuBorder, फिर टीकरी बॉर्डर का इंतजार करेंगे, फिर उसके बाद सबसे आखिरी में जाएंगे। ये ट्रैक्टर खूब देखे गए, खूब चले, खूब आंदोलन का एक मैं बताऊं तो पोस्टर बन के रहे। आंदोलन में खूब ये ट्रैक्टर चलते हुए दिखे। हमने 26 जनवरी हो, कहीं भी किसी भी आंदोलन कोई भी प्रतीक हुआ तो वहां पर ये ट्रैक्टर चलते हुए देखे गए लगातार। ऐसे में ये तस्वीरें आज जब sanyukta kisan morcha ने ऐलान किया है कि अब इस आंदोलन को स्थगित किया जा रहा है, 15 जनवरी को असेसमेंट किया जाएगा। 15 जनवरी के बाद से तस्वीरें साफ हो सकेंगी कि क्या असेसमेंट में निकला, सरकार ने जो बातें कही क्या वो ठीक थी या नहीं। लेकिन जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूं कि इस आंदोलन को आप आइएगा जरा, आप मेरी बात को करेक्ट करिएगा। इस आंदोलन के जरिए किसान तो एक हुआ, लेकिन इस आंदोलन ने किसानों को भी एक पहचान दिलाई कि आप किसान हैं। कितने मेरी बात से सहमत हैं?
पहले किसान नहीं थे, इस आंदोलन से पता चला किसान है। पहले भी तो किसान थे, पहले भी तो किसान थे।
आप मेरी बात नहीं समझे। इस आंदोलन के जरिए आप लोग संगठित हो गए, पूरे देश का किसान संगठित हो गया, तो किसानों की ताकत का अंदाजा हुआ।
ताकत तो बढ़ी, किसानों की ताकत तो बढ़ी। पंजाब हरियाणा जो क्या नाम किसान मजदूर सब एक हो गए, ये तो एक समझौता मिला इससे ही, इस आंदोलन से मजबूती हुई।
भाई मजबूती ताऊ बताएंगे स्पष्ट रूप से। हाँ
हाँ जी, ऐसा है, एक एक टाई का तो
ताऊ, मैं आपसे मैं आपसे खुलकर बात करूंगा, एक सेकंड। ताऊ, आपने महेंद्र सिंह टिकैत के जमाने के वो आंदोलन भी देखे जब बोट क्लब में आप लोगों ने महेंद्र सिंह महेंद्र सिंह टिकैत साहब के जमाने का भी आंदोलन देखा जो बोट क्लब में किया गया था, ये आंदोलन भी देखा, जीत मिली है, कितने खुश हैं?
हाँ बहुत आज तो नहीं मिल रही इस तबके को तो जीत उधर तो दिल्ली पर आपत्ति आई। इनके तो इतिहास ठा के देख तू, हर युग में इन्हें दिल्ली की सहायता करनी पड़ी। ये तबका चारों डुबकू दिल्ली के यही है। फिर और भाई आ जा हमारे के इसमें तो दूर के बहुत अड़ंगे, कहाँ इतने ऐसे इतिहास है गाड़ियों में भी नहीं धरे जा। जब दिल्ली पर आपत्ति आई जब ये तबका उठा।
चलिए, ताऊ ने अपना अनुभव साझा कर दिया, वापसी है, खुशी कितनी है ताऊ?
खुशी तो बहुत है लेकिन है ना खुशी हो।
जीत मिली है, जीत।
जीत तो होती है रात है, जीत हार से नहीं मतलब, लेकिन परेशानी तो करो है।
आपने जो परिश्रम किया, जो लड़ाई लड़ी, जो जंग लड़ी, सर्दी गर्मी बरसात, यहां मौजूद रहे, यहां डटे रहे, हर चीज सहन की, अब मांग मान ली गई,
तो जाकर नहीं तो जाकी तारीफ का मोदी को दे देगा, वह तो हमारी हुई नहीं तो हमारी तो होने ही है, मोदी की तो नहीं होने।
आपकी तारीफ है। क्या
एक जुबान मारी और हमें इतना इसका जीत का तो है ही, पर हमें वो दर्द है ज़्यादा ये जो घटना हुई या फौज के इनकी गैल
अब लड़ाई होगी, जंग होगी तो उसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होगी, मैं बताइए। अब इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी जाएगी, जंग लड़ी जाएगी, तो फिर
नहीं वे ऊपर जहाज में मरे वे वे आज उसकी
वे जी आज का बात। उनकी जेल उनकी जेल बहुत
सीडीएस साहब क्या बात करें, विपिन रावत साहब।
उसका हमें हमें बहुत देल है उस अड़ंगे की,
सीडीओ साहब की बहुत बुरी जेल है, बहुत जेल है उसी बात
नहीं, पूरा देश उसको लेकर दुख में है।
दुख में है ये बात और कुछ आपस आपस की बात है हमारी।
हम बहुत दुख में हम। और और यह तो हमारी ऐसी थी, अरे मजदूर तो मांगे करे, हम मजदूर भी ना रहे रे, कहाँ छोड़े रेल बंद कर दी, तेरे के डाल के तीस हजार की नौकरी कर रहे, जाख तू को पाले, ये दो दो लाख बता रहे
हमें
आपके आपके दोस्त हैं, आपके दोस्त हैं ये, बचपन के दोस्त हैं आप लोग।
हाँ
यू। हाँ हमारे तो मूछ भी धोड़ी होली, बुढ़िया भी जाली, ये बुढ़िया को बुलाऊंगे यहाँ, वे सम्मान करेंगे हमारा, हम उसी झाड़ चलेंगे। हाँ राज गुजरो पर हम
लाल
चलिए ठीक है, तो बचपन के दोस्त भी आज मिले हैं आंदोलन में।
हाँ हाँ बढ़िया
ये आंदोलन की खूबसूरती है कि सबको एक कर देती है, ये आंदोलन की खूबसूरती है कि सबको एक कर देती है। हाँ
बहन तक तो टिका के जमन के बाबा के
हाँ भैया
नहीं, मैं समझ गया, देख के समझ गया। महेंद्र टिकैत साहब के साथ बोट क्लब में भी आप रहे होंगे, लेकिन हाँ ये बड़ी आंदोलन की खूबसूरती है कि बचपन के दोस्तों को भी एक साथ रहने का मौका मिल जाता है।
गांव भी सिसौली का ही है, सिसौली गांव।
जी
अध्यक्ष, ये अध्यक्ष हैं युवा के।
अध्यक्ष हैं आप युवा के, ठीक है। ये बड़ा दिलचस्प चीज है आंदोलन में कि तीन तीन पीढ़ियां एक साथ देखने को मिल जाती हैं। अब अध्यक्ष साहब ये बताइए, आप युवा हैं, युवाओं के अध्यक्ष हैं, वापसी है, क्या खुशी है? खुशी है?
खुशी इसमें ज़्यादा है नहीं जी। क्यों नहीं खुशी? एक साल हमारे बुजुर्गों को, किसानों को खेती छोड़नी पड़ी, परिवार छोड़ना पड़ा, जब इन्होंने कुछ काम करा, वो भी तरसा तरसा के।
लड़ाई कुछ तो मांगती है,
नहीं लड़ाई मांगे जी, लेकिन इतना नहीं मांगती साल भर लो। राजा को ये देखना चाहिए कि प्रजा कितनी परेशान हो रही, इतनी लंबी लड़ाई नहीं।
मतलब भीषण लड़ाई हुई, आखिर में तो घुटने टेक दिए उन्होंने।
हाँ, घुटने घुटने तो टिकी जांच है। सात सौ आदमी हमारे शहीद हो गए और आने जाने में परेशानी हुई, फसलें छोड़ दी, सब चीज़ परेशानी में रही। हम इतने परेशान हो गए, जीत मिली, खुशी है इस बात के लिए कि भाई उन लोगों ने सुनी हमारी, लेकिन इतनी खुशी नहीं कि जितनी सदिया एक भी मृत्यु नहीं होनी चाहिए थी हमारे आंदोलन में, लेकिन सात सौ बुजुर्ग हमारे गुजरे हैं, उनका बड़ा दुख है जी।
जो आंदोलन में जीत हुई उसको लेकर खुशी है, लेकिन जो कैजुअलिटीज हुई उसको लेकर अभी जो है रोष बरकरार है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी बातचीत करने के लिए। ठीक है, तो ये जो आंदोलन है, ये तस्वीरें हम यहाँ पर दिखा रहे हैं। ये Rakesh Tikait साहब, चौधरी Rakesh Tikait साहब जो राष्ट्रीय प्रवक्ता है भारतीय किसान यूनियन, उनकी तस्वीर है। ये वो जगह है जहां से आपने हमें कई कार्यक्रम करते देखा होगा, कई बातचीतें हुई। अब बातचीत तो खत्म होने जा रही है, अब कहां मुलाकात होगी?
जी। जी यहीं होगी मुलाकात तो।
अब तो बता दिया sanyukta kisan morcha ने कि ठीक है भैया, आंदोलन स्थगित कर रहे हैं अभी के लिए, वापस चलते हैं। तो घर जा रहे हैं आप लोग, कितने खुश हैं?
नहीं, ये भी तो नेताजी सबने जो किसान है ना सबने भेज के जब बाद में जाएंगे,
अच्छा, आप कह रहे हैं कि सिंघू बॉर्डर के किसान पहले जाएंगे, टीकरी बॉर्डर के पहले जाएंगे, फिर आप जाएंगे।
फिर आप जाएंगे, बाद में जाएंगे।
ठीक है, चलिए बाद में जाएंगे। अब इंतजार है कि कब सिंघू बॉर्डर के जो किसान हैं वो लौटेंगे, कब उसके बाद टीकरी बॉर्डर के किसान लौटेंगे। हुक्का जो तस्वीरें, ट्रैक्टर, वैसे ही हुक्का खूब यहाँ से मस्त रहा। ये ट्रैक्टर भी आंदोलन में आया होगा 378 दिन के बाद, इसकी भी जो तबीयत है वो थोड़ी खराब सी लग रही है, ठीक नहीं लग रही है। तो ऐसे में क्या जी क्या कह रहे हैं?
जय जवान जय किसान जय टिकैत।
जय टिकैत साहब हो गया, लेकिन ये बताइए कि अब जब जीत मिल गई है, जब वापस जाने वाले हैं, खुशी है क्या है, कितनी खुशी है?
अजी मन लग गया है, कान जानने मन कर रहे आप। सरकार ने पूरी परीक्षा ले ली, इतनी ले ली जितना भी उसके ऊपर हथकंडे।
अरे घुटने टिका दिए सरकार के, सरकार को झुकने पर मजबूर कर दिया, अब और क्या मांगेंगे?
हम तो ना कह रहे जी, हम ना कह रहे, हमारे तो केवल मांग की बात ही।
मांग तो मान ली गई ना अब,
तो मान लीजिए अब जो भी आदेश होगा चौधरी साहब का वो मान लिया जाए, किसान तैयार ना जानने।
संयुक्त किसान मोर्चा ने कह तो दिया है।
हाँ तो वो चौधरी साहब आ जाएंगे, कह देंगे चले जाएंगे। अभी कोई चला तो जाए, जब सब चले जाएंगे सबके बाद में लास्ट में हमारे चौधरी साहब चलेंगे, उसके पीछे पीछे उनके हम चलेंगे।
अच्छा ठीक है, तो टिकैत साहब का भी सबको इंतजार है कि जब टिकैत साहब जाएंगे तभी जाएंगे, आप भी तभी जाएंगे?
बिल्कुल जी बिल्कुल, जब चौधरी साहब कह देंगे जब ही हम घर जाएंगे।
ठीक है, तो चौधरी साहब के जो कथन है उसका इंतजार है, उनके स्टेटमेंट का इंतजार है, जब चौधरी साहब कह देंगे तब हम जाएंगे। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं ghazipur border से, ghazipur border की एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं। 9 दिसंबर की शाम है और आज शाम को ये ऐलान किया गया sanyukta kisan morcha की ओर से कि जो आंदोलन है स्थगित होने जा रहा है।
हाँ
काफ़ी डिबेट करी, काफ़ी बहस करी आपके साथ, एक रिश्ता सा बन गया था, अब जीत मिल गई है, सरकार को तो आपने घुटनों पर ला दिया, अब वापसी है।
बिल्कुल। जीत आप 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 जैसे भाइयों से आप जैसे भाइयों से ही हुई है जो आप जैसे भाइयों ने सहयोग दिया हमें, बड़ी मेहरबानी।
और एक बड़ी अच्छी चीज़ है, एक बड़ी अच्छी एक बड़ी अच्छी एक बड़ी अच्छी चीज़ है कि जब अभी हम बात कर रहे थे, जिक्र कर रहे थे, जब आप आए थे तब वाटर कैनन चल रहे थे, लड़ाई हो रही थी, बैरिकेड्स इधर उधर धकेले जा रहे थे, लेकिन अब जब जा रहे हैं तो गाजे बाजे के साथ जा रहे हैं, खुश होकर जा रहे हैं।
आपस में जीत खुश होकर जा रहे हैं, लेकिन बस थोड़े से हमारे जो सात सौ किसान शहीद हुए और अब मिलिट्री के हमारे जवान थे वे, मिलिट्री के जो रावत साहब है, इनकी वजह से हमें थोड़ा सा गम है, इसी वजह से हम ज़्यादा गाजे बाजे से नहीं है, बस मान ली गई हम भाई भगवान सब भीषण रही जी, एक साल जंग लड़ी जी पूरी, जीत मिली।
रावत साहब का तो दुख पूरे देश को है। लड़ाई बड़ी भीषण रही, जंग लड़ी, लेकिन जीत मिली है।
तो आप लोगों का बड़ा धन्यवाद, बहुत बहुत।
चलिए बहुत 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 शुक्रिया। तो ये आंदोलन जिसकी हम बातचीत कर रहे थे, आंदोलन में ये तस्वीरें आम थी जहाँ पर चर्चाएं थी, डिबेट्स थी। ये चर्चा अभी आप देख रहे हैं सामने चल रही है। तो ये चर्चाएं होती रहेंगी, होती रहेंगी कि नहीं होती रहेंगी?
बिल्कुल बिल्कुल वहीं।
वापसी कब से है?
ग्यारह।
11 से है। ठीक है, तो वापसी है, ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगे। यहाँ पर भी कार्यक्रम जो है उसको चल रहा है। ऐसे में आगे बढ़ते हुए रास्ता दिखाते हैं कि ये रास्ते जो थे बिल्कुल खचाखच भरे रहते थे। यहाँ पर सड़क पर चलने की व्यवस्था जो थी वो जगह तक नहीं नजर आती थी। लेकिन ऐसे में ये देखिए, नेताओं के लिए नेताओं वाली ये जगह। तो ऐसे में ये रास्ते, ये सड़कें, ये दरअसल नेशनल हाईवे है, लेकिन अगर आप तस्वीरों में देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि किसी कस्बे या किसी शहर में या किसी छोटे टाउन में कहीं घूम रहे हो, शाम शाम की मॉर्निंग वॉक चल रही हो। क्यों भैया, शाम की मॉर्निंग वॉक जैसा नज़ारा लगता है?
हाँ जी, बहुत बढ़िया,
शाम की मॉर्निंग वॉक जैसा नज़ारा लग रहा है।
बेहतरीन बेहतरीन, बहुत।
कहाँ भैया युवा इधर आइए, नेताजी कहाँ जा रहे हैं तेजी में? जी
युवा जिला अध्यक्ष हमारे ठाकुर शैलेंद्र है, जिला बुलंदशहर से।
ये बड़ी नेताओं की अच्छी पहचान होती है कि परिचय कोई और करा देता है। <laughs> जी बताइए।
बताइए आप, बताओ, पूछो ना।
मैं पूछूंगा ये कि आप देखिए वापसी है, बड़ी जंग रही, तीन सौ अठहत्तर दिन लड़ाई लड़ी, यहीं टिके रहे, अडिग रहे, बारिश।
आज तो आपको पूछने की जरूरत नहीं, हम स्वयं बताएंगे। आज तो हमारे नहीं नहीं कोई बात नहीं, नेताजी बोले हम बोले, हम कह रहे हैं तो दीपावली है, खुशी का त्योहार है, आज तो इससे बड़ा दिन ना होने का किसानों के लिए।
नेताजी बोले पूछ लो।
और हमारी जीत हुई, जो अहंकारी है उनकी हार हुई।
सही बता मैं, सही बता मैं, हमारा मन ना कर रहा जाने के लिए।
अहंकार की हार हुई। हाँ
हम तो घर ही हैं।
एक साल यहाँ पे, एक साल से ज़्यादा हमने लोगों ने बिताया यहाँ पे। अब ये लगा लो कि हमारा GhazipurBorder ने दिल ले लिया और GhazipurBorder दिल वापस करने के लिए तैयार नहीं है।
तो रिश्ता तो बन ही जाता है, हमारा भी आते आते आपसे रिश्ता बन गया, <laughs> मुलाकात जो। चलिए ठीक है, शुभकामनाएं आपको। तो वापसी के साथ ही साथ ये ट्रैक्टरों की गूंज, कहाँ कहाँ जा रहे हैं जी, कहाँ कहाँ जा रहे हैं?
गेड़ी मारने, गेड़ी मारने, गेड़ी मार।
चलिए ठीक है, जाइए घूम आइए। तो ये तस्वीरें GhazipurBorder की आपको दिखा रहे हैं। लगातार यहाँ पर हम लोग आते रहे, इससे पहले भी लगातार यहाँ पर आपको दिखते रहे। तो ये वो जगह है जहाँ मैं कह रहा था कि मॉर्निंग वॉक जैसा नज़ारा लगता है, लेकिन दरअसल ये मॉर्निंग वॉक का नज़ारा नहीं है, कोई कस्बा या टाउन या शहर नहीं। दरअसल ये GhazipurBorder पर किसान आंदोलन था, जिसको आज शाम को sanyukta kisan morcha के बैनर तले चढ़ूनी साहब, बलबीर साहब और दर्शन पाल सिंह और Rakesh Tikait साहब सभी ने एक साथ एक स्वर में कहा कि अब इस आंदोलन को स्थगित किया जा रहा है। इसके अलावा ग्यारह दिसंबर से ही ऑफिशियल रूप से स्थगित होगा। इसके बाद पंद्रह जनवरी को असेसमेंट किया जाएगा, जिसमें देखा जाएगा कि जो मांगों पर जो बात की गई है सरकार उस पर सही से काम कर रही है या नहीं। किसान आंदोलन खत्म नहीं हुआ, शब्दों का बड़ा ध्यान रखिएगा, लिटरल जो मीनिंग्स है उनका बड़ा ध्यान रखने की जरूरत है। किसान आंदोलन खत्म नहीं हुआ है, आंदोलन को स्थगित किया गया है और पंद्रह जनवरी को जो असेसमेंट होगा उसमें देखा जाएगा कि क्या कुछ है जो अभी भी बचा है या सरकार किस तरीके से इस पर काम कर रही है। आपको बता दें कि तीन सौ अठहत्तर दिन पहले यहां पर लगातार जो चीजें हैं वो लगना शुरू हुई थी, दिखना शुरू हुई थी। बड़ी खुशी का दिन है, जीत मिली है, वापसी है,
वापसी है, कानून सब वापस हो गया,
सब वापस हो गए, खुश हैं।
खुश।
चलिए, तो लड़ाई भीषण रही,
लड़ाई तो और भी जारी रहेगी आगे भी।
लड़ाई जारी रहेगी, अभी थोड़े दिन के लिए स्थगित करा है,
हाँ ये है।
कर दिया है, स्टे ले लिया।
ठीक है, स्थगित कर दिया गया है, लेकिन लड़ाई जो है जारी रहेगी। जी
बहुत खुश है, बहुत ज़्यादा खुश है।
ये यहाँ पर हमने देखा कि किस तरीके से खान पान की पूरी व्यवस्था रही, हर किसी के लिए रही, ऐसा नहीं था कि सिर्फ किसानों के लिए रही हो, बाहर से भी लोग जो आए वो लंगर का स्वाद चखते रहे, लंगर में खाना खाते रहे। गलत कही कि ठीक?
ठीक।
ठीक कही। चलिए ठीक है, मेरी बात को वेरीफाई करने के लिए आपका शुक्रिया। ये सड़क है, अब हम ऊपर की ओर बढ़ रहे हैं, मंच है जो 378 दिन तक भरा पूरा रहा और अब जब किसान आंदोलन को स्थगित करने की बात की जा रही है तो अब ऐसे में आगे की क्या रणनीति है, आगे क्या कुछ होगा, इसको देखेंगे। फिर मंच से हम आपको बताएंगे कि प्रोग्राम को बाइंड अप करने का भी समय हो चुका है। तो ये ट्रैक्टर बहुत दिखते रहे आंदोलन में, ट्रैक्टर लगातार नजर आते रहे, हुक्का दिखता रहा। इसके साथ ही साथ sanyukta kisan morcha की जो आज मीटिंग थी उसमें साफ कर दिया गया है कि 15 जनवरी के बाद आंदोलन जो है उसका असेसमेंट किया जाएगा। अगर 15 जनवरी के बाद उनको लगता है कि ठीक नहीं है, सरकार ने जो वादे किए, जो उन्होंने लिख कर दिया है उस पर ठीक से काम नहीं किया गया, तो आंदोलन के आगे की रणनीति भी बदल सकती है। शब्दों पर गौर करना काफ़ी ज़रूरी है। आंदोलन खत्म नहीं, स्थगित हुआ है। तो आंदोलन खत्म नहीं, स्थगित हुआ है, लेकिन ऐसे में यहाँ पर किसानों के चेहरे पर खुशी नजर आती है कि अब 378 दिन यहाँ पर रहने के बाद, जी बिल्कुल, क्या कह रहे हैं?
खाना खा लो, खाना।
खूब खाना खाया आपका, <laughs> खूब खाना खाया। चलिए ठीक है। तो लंगर की जो व्यवस्था है यही है कि यहाँ पर हर किसी के लिए जो खान पान की जो व्यवस्था थी वो बनी रही। जी हाँ, किस पर बातचीत चल रही है? हाँ,
क्या करना है? बातचीत चल रही भाई, घर जाके क्या करेंगे अब?
घर जाके क्या करेंगे? घर जाके, हाँ
इसकी धूल उतारेंगे अब हम, एक की तो ताड़ दी।
चलिए ठीक है। तो जीत मिली है आंदोलन में, इसको लेकर हाँ क्या कह रहे हैं? करेक्ट करिए, युवा है।
हाँ युवा है, बिल्कुल अपने घर सही सलामत जाएंगे, हम जीत गए हैं और किसानों की मान, हाँ मान मांगी गई है, ठीक है, अपना अपना घर आराम से जाएंगे।
लड़ाई बड़ी भीषण रही लेकिन।
दूर होगी जो लोग लोगों की गलतफहमी दूर हुई है।
हाँ।
जो देश के देशवासी ये सोचते थे कि मोदी झुकेगा नहीं, और झुका भी है, नाक भी रगड़ी है।
जी बिल्कुल, तो लड़ाई बड़ी भीषण चली, 378 दिन तक चली, उसके बाद जीत मिली है। खुश हैं कि नहीं अब? चलिए ठीक है, चलिए ठीक है। तो ये आंदोलन जो है यहाँ पर हम सड़कें दिखा रहे हैं जिस तरीके से यहाँ पर लगातार आप देख सकते हैं कितनी बड़े बड़े यहाँ पर तंबू लगाए गए, कितने बड़े बड़े यहाँ पर झोपड़ियाँ जो थी वो बनाई गई थी। ऐसे में गाजियाबाद नगर निगम जल विभाग का जो आप एक वाटर टैंकर देख सकते हैं, ये भी लगातार पानी की जो व्यवस्थाएं हैं करवाता रहा गाजियाबाद नगर निगम। इनका भी धन्यवाद देना चाहिए कि किस तरीके से व्यवस्थाओं पर भी काम किया गया, व्यवस्थाओं को भी देखा गया। लगातार अलग अलग जगहों से भारतीय किसान यूनियन पूरनपुर, पीलीभीत, यूपी 26, तो अलग अलग जगहों से जत्थे आते रहे, अलग अलग जगहों से अलग अलग संगठन आते रहे, अलग अलग जगहों से खाप पंचायत, पंचायत या फिर कहूँ कि महापंचायत के जरिए भी किसान आंदोलन को बेहतर दिखाया गया। ये तस्वीर बहुत कुछ कहती है, इस तस्वीर को सीधे दिखाएंगे। यहाँ पर भांगड़ा चल रहा है, तो भांगड़े की ये तस्वीरें, यहाँ किसान आंदोलन को जब स्थगित किया गया है और घर वापसी की बात की जा रही है, तो क्या कुछ कहता है आंदोलन, किस बात की खुशी हो रही है?
भैया किसानों की जीत हुई है आज।
ठीक है, किसानों की जीत हुई है, ऐसे में भांगड़ा भी हो रहा है। ऐसे में अगर यहाँ पर दिखा सकूं आपको तो ये भांगड़े की तस्वीरें, छोटा बच्चा भांगड़ा कर रहा है, इस तस्वीर को दिखाइएगा जरा। तो ये भांगड़े की तस्वीरें, भांगड़ा चल रहा है यहाँ पर। नाम क्या है आपका?
हरमन सिंह राय।
खुशी में बजा रहे हैं?
क्या?
खुशी में बजा रहे हैं? खुशी में, खुशी में बजा रहे हैं।
यस। श्री अकाल।
एक ना, नाम क्या है आपका? नाम क्या है आपका?
हरमन सिंह राय।
खुशी में बजा रहे हैं, जीत मिली है।
यस, जीत।
ਹੋਏ ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਦੋ ਕੁੜੀਆਂ ਸੁਣੀ ਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਪਤਲੀ ਇੱਕ ਭਾਰੀ। ਹੋ ਪਤਲੀ ਦਾ ਤਾਂ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਭਾਰੀ ਰਹਿ ਗਈ ਕੁਵਾਰੀ, ਆਪੇ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਪਿਆਰੀ, ਆਪੇ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਪਿਆਰੀ।
ये बताइए कितनी खुशी है?
बहुत खुशी।
बहुत खुशी है।
यस भैया एक बार
ठीक है, तो चलिए, किनके साथ आए थे यहाँ पर?
मैं तो दादा, मैं दादी मम्मा के।
तो बड़ा खूबसूरत है ये आंदोलन, जहां पर तीन तीन पीढ़ियां, तीन तीन पीढ़ियां एक साथ नजर आती रही।
हम्म। चल।
चलिए ठीक है, चलिए
जो कभी झुका नहीं उसको झुका दिया।
चलिए, बड़ा खूबसूरत आंदोलन जहां पर तीन तीन पीढ़ियां एक साथ नजर आई।
खत्म कर दिया, टाटा बाय बाय,
बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।
हमारा भी इंटरव्यू लेना पड़ेगा हमारा अलग से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल हम हम
तो
खत्म कर दिया, टाटा बाय बाय।
उत्तराखंड से हैं, उत्तराखंड से। बाकी जो कहता ना मैं जो झुकता नहीं हूँ, तो हमने पंजाबियों ने झुकाया, हमने नहीं झुकाया, हमने नहीं झुकाया।
चलिए ठीक है, तो
एक गुरु नानक के तेरह रुपए वाले लंगर ने झुकाया
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको जीत की खुशी के लिए।
ना इसमें ना एक मिनट ना चढ़ूनी जी ने राकेश किसी ने झुकाया, सिर्फ गुरु नानक जी के लंगर ने झुकाया है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तेरह रुपए के लंगर।
तो ऐसे में ये आंदोलन अब खुशी के साथ ताजे वाजे गाजे के साथ बजता हुआ, यहाँ पर भांगड़ा दिखता हुआ, और अब अंत उस जगह से करेंगे। ये सामने मेरे वो मंच मौजूद है जो 378 दिन तक जगमाता मंगाता रहा। 378 दिन तक यहाँ से बड़े-बड़े नेताओं के भाषण चलते रहे। 378 दिन तक ये मंच यूं ही रोशन रहा, लेकिन अब इस मंच से कहा जाता है कि किसानों को एक बड़ी जीत मिली है और इस मंच से किसानों का एक नाम हुआ है कि किसान किसान है और किसानों की भी एक संयुक्त ताकत है, किसानों की भी एक संयुक्त पहचान है। किसान एकता मोर्चा गाजीपुर दिल्ली, GhazipurBorder ये इलाका, यहां से Rakesh Tikait के आंसू पूरे देश ने देखे और एक बार फिर आंदोलन को एक बड़ी धार मिली। आंदोलन को बड़ी धार मिली कि नहीं मिली? जीत मिली।
तो आंदोलन को एक बड़ी जीत मिली। इसके साथ ये तस्वीरें जो शहादत के नाम पर जिन्होंने देश के लिए शहादत दी इस आंदोलन के जरिए, उनकी तस्वीरें, ये मंच जहां से बड़े-बड़े भाषण, बड़े-बड़े नारे निकले और इस देश ने एक बड़ा आंदोलन देखा जो आने वाली पुस्तकों में दर्ज रहेगा। आने वाली पीढ़ियां इस आंदोलन के इतिहास को देखेंगी, इस इतिहास को समझेंगी और इस आंदोलन के बारे में पढ़ेंगी। और जिन लोगों ने इस आंदोलन में शहादत दी है उनका नाम भी सदैव सदैव के लिए अमर रहेगा। बाकी अब इस आंदोलन को जब स्थगित करने की बात की गई है, एक बार फिर दोहराता हूं, स्थगित, खत्म नहीं, स्थगित, स्थगित करने की बात की गई है, तो ऐसे में किसान खुश हैं कि 378 दिन के बाद अब वो अपने घरों को वापस लौट सकेंगे। बाकी आंदोलन स्थगित है, आगे क्या कुछ होगा इस पर भी हमारी नजर बनी रहेगी। फिलहाल Bharat@9 में इतना ही। मैं Kavendra Chauhan आपके साथ था, सारी अपडेट्स दे रहा था किसान आंदोलन से कि आगे क्या कुछ होने वाला है। आखिरी तस्वीर के साथ छोड़कर जाऊंगा कि किसान किस तरीके से खुश हैं, किस तरीके से भांगड़ा हो रहा है और किस तरीके से खुशी के साथ अब जाने का भी समय नजदीक आ गया है। फिलहाल के लिए इतना ही, आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।